नमस्कार, आज इस Video में हम Class 11 की पुस्तक अंतराल के पाठ 3 आवारा मसीहा के बारे में पढ़ेंगे, जिसके जो रचनाकार है वो विष्णु प्रभाकर जी हैं। और कथाकार विष्णु प्रभाकर जी ने एक आवारा जो शरत है उसके बारे में जो कहानी है बहुत ही अत्यंत मार्मिक तरीके से यहाँ प्रस्तुत की है। विष्णु प्रभाकर पहले प्रेम बंधु और विष्णु के नाम से लेखन का काम करते थे, बाद में प्रभाकर नाम भी उनके साथ जुड़ गया। और जो विष्णु प्रभाकर जी की जो रचनाएं हैं वो स्वदेश प्रेम, राष्ट्र चेतना और समाज सुधार का स्वर प्रमुख करती हैं। और जो आवारा मसीहा है, जो इनकी रचना है, उसके लिए इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार और दिल्ली में रहकर स्वतंत्र रूप से लेखन कार्य ये करते रहे। तो पाठ की ओर बढ़ने से पहले मैं सबसे पहले आपसे यही कहना चाहूँगी कि Video को पूरा ज़रूर देखें ताकि आप पाठ को अच्छे से समझ सकें। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो जल्द से जल्द कर लीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियोस के अपडेट सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए पाठ की ओर बढ़ते हैं। पाठ कुछ इस प्रकार है। किसी कारण स्कूल की आधी छुट्टी हो गई थी। शरत ने अपने मामा सुरेंद्र से कहा कि चलो पुराने बाग में घूम आए। और जो शरद है वो अपने नाना के घर रहता था। आपको पता चलेगा क्या कारण था, तो यहाँ पे उसी कहानी को दिखाया गया है, शरद की कहानी को, कि शरद ने अपने मामा सुरेंद्र से कहा, यानी जो शरद और उसके मामा सुरेंद्र है वो लगभग आसपास सेम ही एज ग्रुप के हैं, कि चलो पुराने बाग में घूम आए। उस समय खूब गर्मी पड़ रही थी। शरद का मन इस बात से बहुत भारी था कि अब वह यहाँ से चला जाएगा। मामा आयु में छोटा था, पर दोनों से मित्रता के बंधन गहराते जा रहे थे और वो काफ़ी घनिष्ठ मित्र थे, यानी मामा भांजे जैसा रिश्ता तो था ही, साथ ही साथ वो एक अच्छे मित्र भी थे। क्यों? क्योंकि दोनों ही सेम एज ग्रुप के थे और शरद को जो था एक अफसोस था कि वो यहाँ से चला जाएगा। शरद ने अपने मामा को विश्वास दिलाया कि वह यहाँ आता रहेगा, यानी वो भूलेगा नहीं। उसे भागलपुर बहुत अच्छा लगता, भागलपुर जहाँ उसके नाना रहते हैं। मैं यहाँ का झाऊ का वन नहीं भूल पाऊंगा। आगे शरद के बारे में बताया जा रहा है कि शरद को नाना के घर में रहते 3 वर्ष हो गए थे। वह अपनी माँ के साथ यहाँ आता रहता था। जब पहली बार उसकी माँ उसे लेकर आई थी तो नाना नानी ने उस पर धन तथा आभूषणों की वर्षा की थी। नाना केदारनाथ ने कमर में सोने की तगड़ी पहनाकर उसे गोद में उठाया था। उस परिवार में इस पीढ़ी का वह पहला लड़का था। अभी तक बताया है कि वो नाना के घर जाता रहता था और जब वो फर्स्ट टाइम अपने नाना के घर गया था तो काफ़ी मतलब उसको प्यार मिला था, सम्मान मिला था और काफ़ी आभूषण वगैरह उसके ऊपर बरसाए थे। आगे चल के जो शरद है उसके पिता के बारे में बताया जा रहा है, उनका नाम है मोतीलाल और वो यायावर प्रकृति के थे। यायावर यानी उनका जो काम में मन था वो किसी एक काम में नहीं लगता था, वो काफ़ी घुमक्कड़ प्रकृति के थे, वे किसी रोजगार से बंध कर नहीं रह सके। वह अफसर से झगड़ कर नौकरी छोड़ बैठते थे, यानी उनका किसी काम में मन नहीं लगता था, वो अपनी किसी और हॉबी, किसी और इंटरेस्ट में रुचि को पूरा करने में वो ज़्यादा व्यस्त रहते थे। और उनकी रुचियाँ थी, उन्हें नाटक, उपन्यास, कहानी आदि लिखने का शौक था। चित्रकला में भी उनकी रुचि थी। किसकी? शरद के पिता मोतीलाल की। उनका सौंदर्य बोध भी कम ना था, यानी उनकी जो सोचने समझने की शक्ति थी वो भी काफ़ी अच्छा था। वह मोती जैसे अक्षरों से रचना आरंभ करते थे, पर अंत महत्वहीन हो जाता था। यानी उनको शौक तो था, वो चीज़ों को शुरू तो करते थे, वो साहित्य में उनका इंटरेस्ट तो था, वो सोचने समझने की क्षमता तो थी, लेकिन वो चीज़ों को शुरू तो कर देते थे, लेकिन वो उसका अंत नहीं कर पाते थे। अंत होने से पहले वो एक नई चीज़ उठा लेते थे। तो जब तक आप कोई पुरानी चीज़ का एंड नहीं करोगे, आप नई चीज़ कैसे शुरू कर सकते हो? तो यही चीज़ मोतीलाल यानी शरद के पिता के साथ भी होती थी। उनका आदर्श बहुत ऊंचा था, वह कभी कोई रचना पूरी नहीं कर सके। परिवार का भरण पोषण करना उनके लिए असंभव हो गया। शरद की माँ भुवन मोहिनी ने पहले तो पति से कहा सुनी की, यानी लड़ाई झगड़ा हुआ कि तुम कमाते क्यों नहीं हो, ये सारी बातों पे उनके बीच आर्ग्यूमेंट्स हुए। पर फिर पिता केदारनाथ से रिक्वेस्ट करके वहीं चली गई और उसने याचना की कि मुझे यहाँ रख लीजिए, और वो वहाँ चली गई। मोतीलाल फिर से घर जवाई होकर रहने लगे। अब ऑब्वियस है वो कमा नहीं रहा है, तो उसकी बेटी अपने पिता के पास चली गई, तो उसको भी वहाँ पर गवाई घर जवाई बनकर रहना पड़ा। आगे बढ़ते पाठ की ओर। अभी तक बात चल रही थी कि शरद किस तरीके से अपने घर में, नाना के घर में आया, कि क्या स्टोरी है कि वो अपने नाना के घर रहता। अब हम आगे की स्टोरी पढ़ते हैं कि जब वो अपने नाना के घर रह रहा है तो किस तरीके से उसकी शुरुआत हुई। शरद जो है जब अपने नाना के यहाँ रहने लगा भागलपुर में, तो वो स्कूल शुरू होने के शुरू में नहीं गया था, वो सेशन के बीच में गया था, वो सत्र के बीच में गया था। तो भागलपुर आने पर शरद को दुर्गाचरण एम ई स्कूल की छात्रवृत्ति क्लास में भर्ती कर दिया गया, यानी सेशन के बीच में, सत्र के बीच में भी उसका एडमिशन हो गया। क्यों हो गया? क्योंकि उस स्कूल में जो उसके नाना थे वो मंत्री थे, यानी हेड थे। शरद ने अब तक केवल बोधोदय ही पढ़ा था, यानी जहाँ भी वो पढ़ रहा था अपने दादकों के यहाँ, वहाँ बोधोदय ही पढ़ा था। और यहाँ आकर उसे सीता वनवास, चारू पाठ, सद्भाव सदगुरु और प्रकांड व्याकरण पढ़ना पड़ा। शरद का साहित्य से प्रथम परिचय आंसुओं के द्वारा हुआ। वह क्लास में बहुत पीछे था, अतः उसने परिश्रम पूर्वक पढ़ना आरंभ किया। यानी ऑब्वियस है वो सेशन के बीच में गया है और उसने अभी तक ये सारी चीज़ें नहीं पढ़ी थी, एकदम से सिलेबस जो था नया था, वो सिर्फ बोधोदय ही पढ़ा था और यहाँ आके उसका सिलेबस ही चेंज हो गया, तो काफ़ी वो पीछे था और आंसुओं से हुआ, काफ़ी उसको डांट पड़ती थी, स्ट्रिक्टनेस उसके साथ बढ़ती बढ़ती जाती थी। तो उसका जो साहित्य में इंटरेस्ट आया, साहित्य जो उसने पढ़ा वो आंसुओं से हुआ। अब वो क्लास में पीछे था, लेकिन उसने मेहनत की और वो आगे बढ़ गया। देखते देखते वह अच्छे बच्चों में गिना जाने लगा। नाना लोग कई भाई थे और इकट्ठे रहते थे, यानी जो नानके थे उसके उसके नाना के अलावा भी उसके और भाई थे, वो साथ इकट्ठे रहते थे। अतः मामा और मौसियों की संख्या बहुत ज़्यादा थी, यानी सारे भाई एक साथ रहते थे, उनके बच्चे भी साथ रहते। छोटे नाना अघोरनाथ का बेटा मणिंद्र उसका सहपाठी था। और जो छोटे नाना अघोरनाथ थे उनका जो बेटा था, यानी जो शरद का मामा ही लगेगा, मणिंद्र था, वो उसका क्लासमेट था। उन दोनों को पढ़ाने के लिए नाना ने अक्षय पंडित को नियुक्त कर दिया था और उन दोनों को एक अक्षय पंडित जी पढ़ाते थे। वे बीच बीच में सिंह गर्जना करते थे, यानी डांटते थे, गुस्सा करते थे। एक दिन पंडित जी को बुखार आ गया तो नाना लालटेन लेकर उसे देखने चल पड़े। और एक दिन वो उनको पढ़ाने नहीं आया तो जो नाना थे वो उसको देखने के लिए, उसका हालचाल लेने के लिए चले गए, क्योंकि वह सिर्फ स्कूल के मंत्री ही नहीं थे, इसके साथ साथ वो एक समाज सुधारक भी थे। नाना के जाते ही बच्चे खुशी में अंग्रेजी कविता गाने लगे, क्योंकि घर में जो था और जो स्कूल में था स्ट्रिक्टनेस थी, नाना का घर में भी दबदबा था, स्कूल में भी उन्हीं का दबदबा था। तो जब वो चले गए उनकी हालचाल देखने, तो बच्चे स्कूल में काफ़ी खुश हुए। एक दिन का इंसिडेंट यहाँ बताया गया है कि एक दिन एक चमगादड़ बच्चों के सिर पर मंडराने लगा। उसको देखकर शरद और मणि को कुछ शरारत सूझी और वह लाठी लेकर चमगादड़ पर दौड़ पड़े तो लाठी से दिया गिर पड़ा, यानी वो चमगादड़ पे तो लगी नहीं लाठी और वो जो दिया था वो गिर पड़ा और नाना की आंख खुल गई। यानी नाना जो थे निद्रा में थे, निद्रा अवस्था में थे, वो बच्चों को पढ़ने के लिए छोड़ के गए थे और उन्होंने मतलब वो शैतानी करने लगे पीछे से और उनकी आंख खुल गई। मुशाई ने बताया कि बत्ती को देवी ने गिराया है, अतः उसे अस्तबल में ले जाकर बंद कर दिया गया। यानी काफ़ी स्ट्रिक्टनेस थी घर में, शैतानी वगैरह जो बच्चे करते थे उनके साथ काफ़ी स्ट्रिक्टनेस बरती जाती थी। तो मुशाई ने बताया कि ये दिया उससे गिरा है तो उसको अस्तबल में बंद कर दिया गया। अगले दिन मतलब किसी और ने गलती की और ब्लेम किसी और पे लगा, तो उसको कन्विंस करने के लिए शरत वगैरह ने रिश्वत दी, क्योंकि रिश्वत जो दिया था वो शरत से गिरा था, लेकिन नाम किसी और का लगा, पनिशमेंट किसी और को मिली, तो उसको मनाया शरत ने और उसको रिश्वत देनी पड़ी। शरत के बड़े मामा ठाकुर दास सभी बच्चों की शिक्षा की देखभाल करते थे। वे गांगुली परिवार की कट्टरता और कठोरता के सच्चे प्रतिनिधि थे। वो घर में स्ट्रिक्टनेस चाहते थे, अनुशासन चाहते थे, एक प्रॉपर डिसिप्लिन और प्रिंसिपल्स को, सिद्धांतों को वो मानने वाले थे। शरद जो था शैतानी करने में आगे रहता था। वह स्कूल में भी दुष्टता करने से नहीं चूकता था। वह अन्य लड़कों के साथ मिलकर स्कूल की घड़ी को आगे सरका देता था। कभी कभी वह एक घंटा आगे ही हो जाती थी। घड़ी का भार अक्षय पंडित पर था। जब वह तंबाकू खाने जगुआ की पानशाला पर जाते तभी घड़ी की में छेड़खानी करके उसे आगे कर दिया जाता। एक बार चोरी पकड़ में आ गई। शरद घर में मामाओं का भी नेता बन गया था और उसकी चोरी पकड़ में आ गई, पता चल गया कि ये शैतानी कौन करता था।
तीसरे अध्याय की ओर बढ़ते हैं।
अब यहाँ शरद की बात की जा रही है आगे कि शरद के बहुत से शौक थे, जैसे पशु पक्षी पालना, उपवन लगाना, तितलियाँ पालना आदि। उन्होंने उपवन में तरह तरह के फूल लगा रखे थे, परंतु उसे ये सब काम लुक छिप कर करने पड़ते थे। क्यों लुक छिप कर करने पड़ते थे? क्योंकि वो अपने नाना के साथ रहता था और उसके नाना के परिवार में, यानी गांगुली परिवार में बच्चों का सिर्फ एक अधिकार था और वो अधिकार था पढ़ाई करना। तो शरद को इसलिए सारे काम छिप कर करने पड़ते थे और नाना लोग जो थे इस काम को पसंद नहीं करते थे। बच्चों को केवल पढ़ने का अधिकार था, उन्हें घर के बरामदे में चिल्ला चिल्ला कर पढ़ना चाहिए, ऐसा उसके नाना लोगों का मानना था। नियम तोड़ने पर उन्हें दंड दिया जाता था। शरद सबकी आंखों में धूल झोंकने की कला में तो कुशल था ही। छात्रवृत्ति की परीक्षा पास करने के बाद वह अंग्रेजी स्कूल में भर्ती हुआ और अभी जो उसके नाना के पहचान वाले स्कूल में वो एडमिशन उसको मिला था, अब उसको इंग्लिश मीडियम स्कूल में एडमिशन मिला। तब भी पतंग उड़ाने तथा गुल्ली डंडा खेलने में रुचि लेता था। यानी अब उसकी पढ़ाई का बर्डन बढ़ चुका था, फिर भी जो उसके इंटरेस्ट थे उनको वो पूरा ज़रूर करता था। वह खिलाड़ी भी था, उसे विद्रोही भी कह सकते हैं। या विद्रोही क्यों कह सकते हैं? क्योंकि उसके नाना के घर के नियम जो है अलग है और वो उनके अगेंस्ट जाकर सारे काम कर रहा है, तो वो एक विद्रोही प्रवृत्ति का भी हम उसे कह सकते हैं। पिता की तरह उसमें सौंदर्य बोध भी था। वह पढ़ने के कमरे को खूब सजा कर रखता था। वह कोई भी उपहार के तौर पर जीती हुई चीज़ों को छोटे बच्चों में बांट देता था। वह बचपन से ही कम खाता था। अंग्रेजी स्कूल में पढ़ते समय उसे अपने शरीर का बड़ा ध्यान रहता था। ये शरद के बारे में बातें चल रही है अभी सारी। उसका विश्वास था कि तैरने से शरीर स्ट्रांग बनता है। एक बार वह मणि मामा के साथ ताल स्नान करने चला गया। लौटने पर मणि की जमकर पिटाई हुई, क्योंकि उनके नाना के घर में सारी एक्टिविटीज़ जो आज के टाइम में को करिकुलम एक्टिविटीज़ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट मानी जाती है। उस समय में सिर्फ पढ़ाई पर ज़्यादा फोकस किया जाता था। उसके नाना के घर में भी यही नियम कानून थे। तो मणि जो उसका मामा था रिश्ते थे, लेकिन वो शरद का दोस्त था, तो मणि को घर आने के बाद उसको काफ़ी पिटाई हुई। शरद छोटी नानी की परामर्श से पर घर के गोदाम में जाकर छिप गया। और शरद पिटाई से क्यों बच गया? क्योंकि वो उसकी नानी ने उसको कहा कि तुम जाकर छिप जाओ, और वो गोदाम में छिप गया। शरद को खेलने के साथ पढ़ने का भी शौक था। उसे एक पुस्तक से सांपों को वश करने का मंत्र मिला था। उसने पुस्तक में बताई एक बेल की जड़ ढूंढ निकाली। सांप तो नहीं मिला, पर एक गोखरू सांप से के बच्चे का पता चला। शरद उसे छेड़ने लगा तो उसने अपना फन उठा लिया। तब मणि मामा ने लाठी से उस सांप को मारा। यानी उसका काफ़ी चीज़ों में इंटरेस्ट था। वो पढ़ता तो था, ऐसा नहीं था कि पढ़ाई में वो डल था या पढ़ाई में उसका इंटरेस्ट नहीं था, वो पढ़ाई के लिए भी फोकस था, लेकिन साथ ही साथ उसका और भी जो अदर एक्टिविटीज़ या गतिविधियां हैं उनमें भी उसका विशेष रुझान था, इंटरेस्ट था, तो वो पढ़ाई से डिस्ट्रैक्ट नहीं था। एक दिन का इंसिडेंट यहाँ पे बताया गया है कि एक दिन सुरेंद्र मामा के आग्रह करने पर शरद उसे तपोवन दिखाने ले गया, क्योंकि घर में तो परमिशन थी नहीं, तो वो छुपकर उसको तपोवन दिखाने ले गया जो उसके द्वारा गढ़ा गया था, रचा गया था। घोष परिवार के मकान के उत्तर में गंगा के बिल्कुल पास एक कमरे के नीचे नीम और करौंदे के पेड़ों ने उस जगह को घेर कर अंधकार कर रखा था। यहाँ एक रूम की बात हो रही है छोटे से, जहाँ उत्तर की डायरेक्शन थी और गंगा के बिल्कुल पास एक कमरे के नीचे नीम और जो पेड़ उगे हुए थे उनकी जो डालियों से वो घिरा हुआ था और अंधेरा हो रखा था। मनुष्य का उसमें प्रवेश करना बहुत मुश्किल था, वह बड़ी मुश्किल से उसमें घुसे। ये स्थान तपोवन के समान था और जो शरद था वो सुरेंद्र को यहीं लेकर गया। शरद ने अंक गणित में शत प्रतिशत अंक पाए थे। स्कूल में एक छोटा सा पुस्तकालय था, यानी लाइब्रेरी थी। शरद ने वहीं से उस समय के प्रसिद्ध लेखकों की रचनाएं पढ़ डाली थी। शरद में आसपास के वातावरण का सूक्ष्म अध्ययन करने की प्रतिभा थी। गांगुली के परिवार में उसकी सहज प्रतिभा को पहचानने वाला कोई नहीं था। गांगुली यानी उसके नाना का परिवार, क्योंकि वो लोग शिक्षा पर ज़्यादा जोर देते थे। इसके अलावा वो किसी अलग गतिविधि पे इतनी इम्पोर्टेंस, इतना महत्व उसको वो नहीं मानते थे, तो इसलिए उसकी इस प्रतिभा को वहाँ समझने वाला कोई नहीं था। कथा शिल्पी शरद के चंद्र के निर्माण में कुसुम कामिनी का बहुत योगदान था। शरद जीवन के अंतिम क्षण तक उन्हें अपना गुरु मानते रहे। नाना के परिवार में शरद के लिए अधिक दिन रहना संभव ना हो सका, क्योंकि वहाँ काफ़ी स्ट्रिक्टनेस थी, बहुत कड़े नियम थे। शरद जो था वो एक प्रतिभाशाली बच्चा था और वहाँ एजुकेशन से हटकर भी उसमें बहुत सी काबिलियत थी, तो इसलिए उसका रहना वहाँ काफ़ी दिन तक संभव नहीं रह सका। उसके पिता न केवल स्वप्नदर्शी थे बल्कि उनमें कई और दोष थे। अब यहाँ बात की जा रही मोतीलाल, जो वहाँ घर जवाई बन के रह रहे हैं। वह हुक्का पीते थे, वह बच्चों की शरारतों में मददगार बन जाते थे, वह बच्चों को सुंदर अक्षर लिखना सिखाते थे, वे संवेदनशील थे। घर जवाई के रूप में उनकी स्थिति अच्छी नहीं थी, मतलब वो सम्मान, वो रिस्पेक्ट उनको वहाँ नहीं मिलती थी जो एक दामाद की होनी चाहिए। एक दामाद कभी-कभी जाए तो शायद वो रिस्पेक्ट मिले, लेकिन घर जवाई बन के रहे तो ऑब्वियस है, और वो कमाता भी नहीं है, तो इसलिए उनकी वहाँ इतनी रिस्पेक्ट भी नहीं थी।
एक दुर्घटना हो गई। केदारनाथ की पत्नी विंध्यवासिनी यानी शरद की नानी को तांगा उलट जाने से काफ़ी चोट आई। डॉक्टर ने उन्हें कलकत्ता जाने को कहा। काफ़ी खर्चे की बात थी। तब तक घर की आर्थिक स्थिति बिगड़ चुकी थी। केदारनाथ ने मोतीलाल को बुलाकर कहा कि अब तुम्हारा यहाँ रहना संभव नहीं है, देवानंदपुर में जाकर कोई काम करने का प्रयत्न करो, यानी जहाँ तुम रहते हो वहाँ जाओ और वहाँ अपने बीवी बच्चों को पालो और वहाँ जाके, मतलब अब वो उनका खर्चा नहीं उठा पा रहे थे। इसलिए शरत ने एक दिन पाया कि वह अब अब वह भी देवानंदपुर लौट आया है। लेकिन लौट आने से पूर्व उसका परिचय गांगुली परिवार के पड़ोस में रहने वाले मजुमदार परिवार के राजू से हो चुका था। राजू के पिता रामरतन मजुमदार डिस्ट्रिक्ट इंजीनियर होकर भागलपुर आए थे, लेकिन मतभेद होने के कारण त्यागपत्र दे दिया। रामरतन मजुमदार ने अपने सातों बेटों के लिए सात कोठियां बनवाई थी, पर कई कारणों से पुरातन पंथ बंगाली समाज उन्हें क्षमा नहीं कर सका। राजू और शरत में पतंग की प्रतियोगिता होती थी, दोनों में गहरी मित्रता थी। अब ये जो पाठ है इसमें हमने अभी तक शरत के बारे में पढ़ा। उसके नाना के यहाँ वो रहता है, उसके पिताजी घर जमाई की तरह रह रहे थे, वो काम नहीं कर रहे थे। अब हम जो अगले पार्ट में पढ़ेंगे, यानी मेरी जो अगली Video होगी उसमें हम शरत के आगे के जीवन के बारे में पढ़ेंगे और उसके पिता और उसके खुद के घर के बारे में पढ़ेंगे कि शरत जा वहाँ अपने दादाओं के घर जाने के बाद, यानी अपने दादकों के यहाँ जाने के बाद उसका क्या हुआ और क्या सिचुएशन रही, क्या स्थिति रही, कहानी किस तरह आगे बढ़ी, तो ये हम अगली Video में पढ़ेंगे। तो आशा है अभी तक ये पाठ आपको बहुत अच्छे से समझ आया होगा और पाठ को पूरी तरीके से समझने के लिए अगली Video के को ज़रूर देखें, अगले पार्ट को ज़रूर देखें। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे आगे आने वाले वीडियोस के अपडेट सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद।